Lok Sabha चुनाव हो चुके हैं, नतीजे सबको पता है, लेकिन एक चीज़ के बारे में आपको नहीं पता होगा। जी हाँ, भाजपा के सांसदों की संख्या लोकसभा के साथ साथ राज्यसभा से भी कम हुई है। भाजपा के चार सदस्य राज्यसभा से शनिवार को रिटायर हो चुके हैं। इसके साथ ही भारत की उच्च सदन यानी राज्यसभा में बीजेपी के सांसदों की संख्या घटकर छियासी हो गई है। वहीं अब सांसद में एनडीए के सांसदों की संख्या एक सौ एक रह गई है। फिलहाल में राज्यसभा में सांसदों की संख्या दो सौ छब्बीस है। वहीं राज्यसभा की उन्नीस सीटें अभी खाली हैं। अब ये भी सवाल उठता है कि राज्यसभा में सीटें घटने से संख्या बल के लिहाज से भाजपा के सामने कोई नई मुसीबत खड़ी होने वाली है। इसका जवाब है नहीं, क्योंकि भाजपा और एनडीए अब भी मजबूत स्थिति में है। इसकी सबसे बड़ी वजह राज्यसभा में उनके साथ गैर राजनीतिक मनोनीत सदस्यों, तीन निर्दलीय और ए I D M के और Y S R C P जैसे दलों का समर्थन भाजपा को मिलता आया है। भले ही भाजपा का तमिलनाडु में गठबंधन टूट गया है, लेकिन कई मौक़ों पर ए I D M के भाजपा के सांसद में खड़ी नजर आई है। वहीं कांग्रेस से टूट कर बनी Y S R C P कई ऐन मौक़ों पर भाजपा का समर्थन करती रही है, जैसे ट्रिपल तलाक, सी ए ए, एन आर सी के मुद्दों पर Y S R C P ने भाजपा का समर्थन किया था। एक निजी समाचार पत्र के मुताबिक राज्यसभा में भाजपा के चार मनोनीत सदस्य हैं, जिनमें सांसद राकेश सिन्हा, राम शकल, सोनल मान सिंह और महेश जेठमलानी का नाम शामिल है। इन सभी सांसदों का बीते शनिवार को इनका कार्यकाल खत्म हो गया है। ये सभी सांसदों ने राज्यसभा के लिए मनोनीत होने के बाद इन्होंने औपचारिक रूप से खुद को बीजेपी के साथ जोड़ लिया था। मनोनीत कैटेगरी में एक और राज्यसभा सांसद गुलाम अली भी है, वो भी बीजेपी के मेंबर हैं। उनका कार्यकाल सितंबर दो हज़ार अट्ठाईस में पूरा होगा। अब आप सोचते होंगे कि ये सांसद मनोनीत कैसे होते हैं। दरअसल राष्ट्र सरकार की सिफारिश पर राज्यसभा के लिए बारह सदस्यों को मनोनीत करते हैं। मौजूदा सदन में उनमें से सात ने खुद को गैर राजनीतिक रखा, मगर ऐसे सदस्य कानून पारित कराने में हमेशा सरकार का ही साथ देते हैं। मौजूदा वक्त में राज्यसभा में उन्नीस सीटें खाली हैं। इनमें जम्मू कश्मीर मनोनीत कैटेगरी से चार चार और आठ अलग अलग राज्यों, जिसमें असम, बिहार और महाराष्ट्र से दो दो सीट और हरियाणा, तेलंगाना, मध्य प्रदेश, राजस्थान और त्रिपुरा से एक एक सीट खाली है। कुल मिलाकर ग्यारह सीटें खाली हुई है। लोकसभा चुनाव की वजह से इन ग्यारह सीटों में से दस सीटें पिछले महीने खाली हुई, जबकि एक सीट भारत राष्ट्र समिति के सदस्य के केशव राव के इस्तीफे के कारण खाली हुई थी। केशव राव बाद में कांग्रेस में शामिल हो गए। आने वाले महीने में इन ग्यारह सीटों पर होने वाले चुनाव में संभवतः आठ सीटें एनडीए और तीन सीटें इंडिया गठबंधन के कब्जे में जा सकती है। कांग्रेस को तेलंगाना से एक सीट मिलेगी, जिससे पार्टी की संख्या राज्यसभा में सत्ताईस हो जाएगी। राज्यसभा में अपना विपक्ष का पद बनाए रखने के लिए कांग्रेस को जितनी सीटों की जरूरत है, ये उससे दो अधिक है, इसलिए कांग्रेस की आवाज़ राज्यसभा में बुलंद होगी। हालांकि भाजपा अथवा एनडीए को राज्यसभा में आगामी बजट सत्र में बिल पास करवाने में बहुत अधिक परेशानी नहीं होगी।